Hello guys, my brother in law most powerful episode 30 में आप सभी का वेलकम। आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। इसी के साथ अब चलते हैं आगे। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमको दिखाया जाता है लायन वहां से टेलीपोर्ट होने के साथ में ही ट्रू मार्शल स्वॉर्ड सेक्ट में आ गई होती है। जब लायन वहां पे आती है तो उसको वहां पे कोई नहीं दिख रहा होता है, सारे के सारे लोग वहां से गायब होते हैं और रास्तों पर भी वहां पे लड़ाई के निशान होते हैं, मतलब कि ब्लड पड़ा होता है। जब लायन इस चीज को देखती है तो हैरान होते हुए कहती है, यहाँ पर इतनी शांति क्यों है और अभी तो सोने का समय भी नहीं हुआ है, क्या ऐसा हो सकता है? और इस चीज को सोचते हुए वो अपने ट्रू मार्शल स्वॉर्ड सेट का गेट खोल के अंदर की तरफ जा रही होती है और तभी मन में सोचती है, पापा मम्मी, मैं आशा करती हूँ कि आप लोगों को कुछ ना हुआ हो। लायन जैसे ही ट्रू मार्शल स्वॉर्ड सेट का मेन गेट खोल के अंदर देखती है, वो देखने के साथ में बहुत ज्यादा हैरान हो जाती है और तभी वो कहती है, ऐसा कैसे हो सकता है? जब लायन सामने की तरफ देखती है वहां पे बहुत ढेर सारा फाइट करने के कारण ब्लड पड़ा होता है हर जगह पे। तभी वहां पे एकदम से कोई कहता है, मिस किन, आखिरकार आप यहाँ पर आ ही गईं। जब लायन उस आवाज की तरफ देखती है तो वहां पे एक बिल्डिंग के ऊपर एक आदमी खड़ा होता है जो लायन से कहता है, आपने बहुत लंबे समय तक मेरे को वेट कराया, क्या इस लायक थी आप? लायन उस आदमी को देखने के साथ में उससे कहती है, आप कौन हैं? वो आदमी कहता है, मैं जिन ताई युआन हूँ, जिन फैमिली का सबसे बड़ा बेटा। लायन उसकी बात सुनने के बाद में उससे कहती है, क्या जिन फैमिली से? क्या आप अपने छोटे भाई जिन तियान हाओ का बदला लेने के लिए यहाँ पर आए हैं? लायन की ये बात सुनने के बाद में जिन ताई युआन अपना सर खुजलाते हुए सोचता है, जिन तियान हाओ ये कौन है? फिर लायन की तरफ देख के हंसते हुए कहता है, <laughs> अरे हाँ, आप मेरे एक छोटे से बेवकूफ भाई के बारे में बात कर रही हैं, वो तो उंगली उठाने लायक भी नहीं है। फिर हंसते हुए कहता है, मैं आज यहाँ हूँ क्योंकि मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था, क्योंकि मैं खुद आपको देखना चाहता था, क्या तुम मेरी वाइफ बनने के योग्य हो कि नहीं। और ऐसा लगता है कि जिन तियानयुन की यह बात सुनने के बाद में लाइन बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और गुस्से में उसके ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ते हुए कहती है, तुम बेवकूफ चुप हो जाओ, तुम इस लायक नहीं हो कि मेरे बारे में बात कर सको, मैं केवल और केवल सिर्फ तानयुन की हूँ। और ये कहने के साथ में वो उसके पास आकर उसके गले पे तलवार रखते हुए गुस्से में कहती है, तुम मुझे पहले बताओ मेरे पापा और मम्मी कहाँ हैं? लाइन की ये बात सुनने के बाद में वो लड़का हंसते हुए कहता है, सच में यार किन फैमिली में बिल्कुल भी सब्र नहीं है, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे मम्मी और पापा जिन फैमिली के मेहमान बन के वहाँ पर हैं। और अपने गले के पास से तलवार को हटाते हुए हंस के कहता है, हालांकि जिस तान्युन के बारे में आप बात कर रही हैं वो वही है जिसके साथ आप भागी थी, मैंने सही कहा ना? इस चीज के कारण मुझे बहुत ज्यादा खराब लगा है, एक ऐसी एक्सीलेंट औरत को प्राप्त करना सच में बहुत कठिन होता है। फिर लायन की तरफ देख के स्माइल करते हुए कहता है, मिस किन, आप ऐसा कैसे कर सकती हैं? आप अपने मम्मी पापा की जान बचाने के लिए तैन्युन का सिर भी ला रही हैं। जिन तियान की ये बात सुनने के बाद में लायन बहुत ज्यादा गुस्सा जाती है और अपनी मार्शल स्पिरिट को रिलीज करते हुए गुस्से में कहती है, मैं इस तरह के ट्रेड के लिए आपके दिमाग का यूज कर सकती हूँ।
और ये कहते हुए वो उसके गले पे अटैक कर रही होती है, लेकिन वो लड़का बिल्कुल हिलता भी नहीं है। जिस चीज को देखने के साथ में वो अपनी तलवार को रोक के वहाँ पे शॉक्ड होते हुए कहती है, क्या तुम अपने आप को बचा क्यों नहीं रहे हो? उसकी इस तरह की हरकत को देखने के बाद में जिन तियान हाओ बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है। गुस्से में अपनी मार्शल स्पिरिट को रिलीज करते हुए कहता है, क्या तुम जानती हो कि मैंने क्यों कहा कि जिन तियान हाओ एकदम बेकार इंसान है? क्योंकि उसका विक्टर कंट्रोल। और ये कहने के साथ में ही वो अपनी मार्शल स्पिरिट को रिलीज करते हुए कहता है, बहुत कमजोर था। और उसके मार्शल स्पिरिट के रिलीज करने के कारण लाइन एकदम से वहां से उछल के दूर गिरती है जाकर, और उसका प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि वो सीधे गिरने के साथ में जमीन में क्रैक डाल देती है और लाइन वहां पे दर्द के मारे चिल्लाती है। और दोस्तों जिन तियान हाओ को यहाँ पे देखने के बाद में मेरे को ड्रैगन बॉल जी के ब्लोरी की याद आ जाती है। और तभी वो आगे बढ़ते हुए कहता है, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग वेपन मेरी मार्शल स्पिरिट है। और ये कहने के साथ में वो लाइन की तरफ बढ़ना स्टार्ट कर देता है और वहां से जंप लगाकर सीधे नीचे आता है और वहां आकर उससे कहता है, मिस किन, आपके चेहरे पर इस तरह के एक्सप्रेशन को देखने के बाद में मुझे बहुत अच्छा एहसास हुआ है, मुझे ये और भी ज्यादा पसंद है, आज मैं तुम्हें और परेशान करूंगा। और दूसरे साइड में लायन वहां पे अपने आप को संभालते हुए बैठ के गुस्सा रही होती है इसके ऊपर। फिर जिन तियान हाओ उसके बगल से आगे निकल के कहता है, अरे हाँ ये सही है, मैं आपको बताना भूल ही गया, हमारी शादी तीन दिन में होने वाली है, तुम शादी की पोशाक पहनकर मेरे घर आओ। फिर आगे बढ़कर बाय करते हुए उससे कहता है, यह सबसे अच्छा होगा अगर आप भागोगी नहीं, क्योंकि आपके मम्मी पापा सच में आपको बहुत याद करते हैं। उसकी ये बात सुनने के बाद में लायन वहाँ पे बहुत अफसोस करते हुए एकदम से गिर जाती है नीचे, और वहाँ पे गिरने के बाद में रोते हुए तानुन को याद करती है कि तान्युन तुम कहाँ पर हो। फिर हमारा सीन शिफ्ट होकर जिन फैमिली के मेंशन पे आ जाता है और वहाँ पे कोई चिल्ला के कह रहा होता है, कुत्ते के बच्चे। और दोस्तों जिन फैमिली का जो पैट्रियाज है उसका ये तकिया कलाम है। वो अपने लड़के के ऊपर चिल्लाते हुए गुस्से में कहता है, तुम पहले ही किन लाइन को इस हद तक घायल कर चुके हो, तुम उसे वापस क्यों नहीं लाए? उसकी बात सुनने के बाद में वो लड़का कहता है, मैं उसका फायदा उठाना चाहता था। अपने लड़के की ये बात सुनने के बाद में पैट्रियाज बहुत ज्यादा गुस्साते हुए कहते हैं, क्या तुम जानते भी हो कि किन लाइन की मार्शल स्पिरिट कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है? अपने फादर की ये बात सुनने के बाद में जिन तियान हाओ अपने सर को नीचे झुका लेता है। तभी उसका फादर गुस्से में कहता है, मैंने ऐसे बदमाश लड़के को कैसे पैदा कर दिया? और अपना मुंह बनाते हुए आगे बढ़ के गुस्से में चिल्ला के कहता है, नौकरो तीन दिन में होने वाले भंडारे की तैयारी करो, तीन दिन में मेरे बेटे की शादी होने वाली है। अपने पापा की ये बात सुनने के बाद में जिन तियान हाओ बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और चिल्ला के कहता है, ये है पापा मान गए। और अपने पापा को वहां से बाय करते हुए हंस के जाते हुए कहता है, पापा आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मैं इस चीज की तैयारी करने में बहुत ज्यादा बिजी हो जाऊंगा। अपने बेटे को इतना ज्यादा खुश देख के जो उसके फादर होते हैं एक लंबी सांस लेते हैं, उफ, आखिरकार मैं इसका फादर हूँ तो मुझे करना तो होगा ही। फिर वो आगे बढ़ते हुए मन में सोचते हैं, सच में ये कितना ज्यादा बेवकूफी वाला काम है। फिर सोचता है, ग्रेट गॉड, मैं जल्दी सफल हो जाऊंगा। जब उसने ये बात कही तो वहां से सीन शिफ्ट होने के बाद में हमारा तान्युन रेसिडेंस में आ जाता है। वहाँ पे लिंगवा बैठी रो रही होती है। तभी अचानक से तान्युन की धीरे धीरे आंखें खुलती हैं और लिंगवा को देख के कहता है, लिंगवा क्या हुआ, तुम ऐसे क्यों रो रही हो? लिंगवा अपने जीजा को उठते हुए देख के बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और तभी वो उसके पास आकर रोते हुए कहती है, जीजा जी आखिरकार आप उठ गए। और वो तान्युन के ऊपर वहीं पे चद्दर पे अपने सर को रगड़ के रोने लगती है। फिर तान्युन वहाँ पे हंसते हुए कहता है, अच्छा ठीक है, मैं इतनी आसानी से नहीं मरूंगा, और लाइन कहाँ पर है? जैसे ही तान्युन ने ये बात पूछी होती, लिंगवा वहाँ पे एकदम से शांत हो जाती है और उसको कुछ नहीं बता पाती है और कहती है, वो ऐसा है, वो। तान्युन उसको ऐसा करते हुए देख के शक खाते हुए चिल्ला के कहता है, लाइन कहाँ पर है, उसके साथ में क्या हुआ, लिंगवा बताओ मेरे को। तान्यू ने जैसे ये बात बोली होती, लिंगवा उसके पास आकर चिपक कर उससे रोने लगती है और रोते हुए कहती है, ऐसा लगता है कि जिन फैमिली ने हमारी फैमिली पे अटैक कर दिया है, जिस चीज के कारण दीदी बहुत ज्यादा चिंतित हो गई थी और वापस जाने के लिए टेलीपोर्टेशन एंकर का यूज करा और वो यहाँ से चली गई। लिंगवा की ये बात सुनने के बाद में तान्युन बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और तभी अपने मन में सोचता है, क्या ये जिन तियानहाओ का बदला लेने के लिए हो सकता है? और तभी वो एकदम से वहाँ पे खड़े होते हुए कहता है, लिंगवा चलो जल्दी चलें। और लिंगवा उसको वहाँ पे रोकने की कोशिश कर रही होती है। तान्युन जैसे ही वहाँ पर दो कदम आगे बढ़ता है, एकदम से वहाँ पे धम से लड़खड़ा कर नीचे गिर जाता है, जिसको देखने के बाद में एकदम से लिटिल फॉक्स उसके पास आती है और उसको उठाते हुए कहती है, क्या आप ठीक हैं? जब वो उठा रही होती तभी तान्युन उससे पूछता है, आप कल कहाँ गई थी? और ये बात कहने के साथ में गुस्साने लगता है और गुस्से में कहता है, जब हम लोग लड़ रहे थे तो आप कहाँ पर थी? उसकी ये बात सुनने के बाद में लिटिल फॉक्स वहाँ घबराते हुए कहती है, वो मैं मतलब कुछ बता नहीं पा रही होती दोस्तों। जब तान्युन ये देखता है कि इसने हमको धोखा दिया और ये वहाँ पे छिप गई थी, तभी गुस्से में कहता है, ये बस सही है, तुम बस हमारे मुसीबत पे आने पे छिपी रहो क्योंकि तुमको मरने से बहुत डर लगता है। और ये कहने के साथ में जो उसका कॉन्ट्रैक्ट होता है दोस्तों, जो लिटिल फॉक्स के साथ उसने किया था, उसको बाहर निकाल लेता है और लिटिल फॉक्स को दिखाते हुए कहता है, क्योंकि आप मरने से डरती हैं तो तुम्हारा मेरे साथ रहने से कोई फायदा नहीं है। और ये कहने के साथ में वो अपने हाथों से जो लिटिल फॉक्स का कॉन्ट्रैक्ट होता है उसको वहां पे तोड़ देता है, जिस चीज को देखने के बाद में वो लिटिल फॉक्स बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है। और साथ ही हमको दिखाया जाता है कॉन्ट्रैक्ट के कारण जो लिटिल फॉक्स के ऊपर कॉलर बंधा होता है वो एकदम से वहां पे डिसअपियर होना स्टार्ट हो जाता है। फिर तान्युन उस कॉन्ट्रैक्ट के स्क्रोल को लिटिल फॉक्स की तरफ गुस्से में फेंकते हुए कहता है, मैं इन सब से मानने वाला नहीं हूँ, इसीलिए तुम यहाँ से चली जाओ। जब लिटिल फॉक्स ये सुनती है तो बहुत ज्यादा घबरा जाती है और तभी वो तान्युन का हाथ पकड़ के उससे गिड़गिड़ा के कहती है, मास्टर मास्टर मैं गलत थी, मेरी बात तो सुनिए। लेकिन तानुन बहुत ज्यादा गुस्से में होता है। वो एकदम से उसके हाथ को वहां से झड़कते हुए उसके पिछवाड़े पे एक लात मारते हुए कहता है, तुम यहाँ से दफा हो जाओ। उसने जैसे ही इतनी तेज चिल्ला के कहा होता है, एकदम से उसको कुछ अलग फील होता है। और अगले पल ही हमें दिखाते हैं तान्युन बहुत ज्यादा अंदर से जख्मी होता है, उसके बहुत चोट लगी होती है, जिस कारण से जैसे उसने प्रेशर लगाया होता है उसके मुंह से भलभला के खून निकलना स्टार्ट हो जाता है, जिसको वो अपने हाथ से रोकता है। जब लिंगवा देखती है कि जीजा बहुत ज्यादा गुस्से में आ गए हैं, तभी वो उसके हाथ को पकड़ते हुए कहती है, जीजा जी आप पहले शांत हो जाइए, आप बहुत ज्यादा गंभीर रूप से घायल हैं और इस हालात में आप कहीं नहीं जा रहे हैं। लिंगवा की ये बात सुनने के बाद में तान्युन वहाँ पे आगे बढ़ते हुए गुस्से में कहता है, ये सब मेरी वजह से हुआ है, तुम्हें मुझे मनाने की जरूरत नहीं है, किसी के लिए भी मेरे को समझाने की कोशिश करना बिल्कुल बेकार होगा, क्योंकि लायन को मेरी जरूरत है। अगर मुझे रेंगते हुए भी वहाँ पर जाना पड़े तो मैं वहाँ पर रेंगते हुए जाऊंगा। और वो ये कहते हुए टेन मेंशन से बाहर की तरफ निकल रहा होता है, जिसको देखने के बाद में लिंगवा चिल्ला के कहती है, जीजा जी, अरे जीजा जी रुक जाओ। दूसरे साइड में हमको लिटिल फॉक्स को दिखाया जाता है। लिटिल फॉक्स को उस लड़ाई में डर जाने के कारण अपने ऊपर बहुत ज्यादा रिग्रेट फील हो रहा होता है। वो अपने ऊपर बहुत शर्म महसूस कर रही होती है कि वो अपने मास्टर की हेल्प नहीं कर पाई। और इस चीज को सोचने के बाद में लिटिल फॉक्स वहां से डिसअपियर हो जाती है। और दूसरे साइड में हमको इंपीरियल सिटी को दिखाया जाता है, जहां पर तान्युन अपने एक ब्लैक घोड़े के ऊपर सवार होके बहुत ज्यादा स्पीड में ट्रू मार्शल स्वॉर्ड सेट की तरफ निकल जाता है लायन को बचाने के लिए। और बहुत दूर जाने के बाद में एकदम से जो उसका घोड़ा होता है बहुत ज्यादा टेढ़ा हो जाता है दोस्तों, क्योंकि ना उसने उसे कुछ खिलाया होता है ना पिलाया होता है, बस पेल के दौड़ाए रहता है, जिस कारण से वो जो घोड़ा होता है वो बहुत ज्यादा उसकी हालत खराब हो जाती है। और वहीं पे वो एकदम से बेहोश होके गिर जाता है। जैसे उसका एकदम से घोड़ा गिरता है, दिखाते हैं तान्युन जो उसके ऊपर बैठा होता है गुलाटी खाता हुआ आगे की ओर जाकर धम्म से गिरता है। और वहां पे गिरने के बाद में अपने अंदर बहुत रिग्रेट कर रहा होता है कि मैं अभी तक वहां पहुंचा क्यों नहीं। और जैसे इस बारे में सोचता है वो एकदम से उसे उल्टियां होना स्टार्ट हो जाती हैं, जिसको देखने के बाद में वो शॉक्ड हो जाता है। और दोस्तों लिंगवा तानुन का पीछा करते हुए आ रही होती है और तभी जब लिंगवा देखती है कि तानुन वहां पे गिर पड़ा है, एकदम से वो दौड़ के उसके पास जाती है उसको देखने के लिए और तानुन के पास जाकर उसको संभालते हुए कहती है, जीजा जी हम पहले ही तीन दिन से लगातार सफर कर रहे हैं, अगर हम ऐसे ही चलते रहे तो ट्रू मार्शल स्वॉर्ड सेक्ट तक पहुंचने से पहले ही मर जाएंगे। लिंगवा की ये बात सुनने के बाद में तान्युन वहाँ पे गुस्साते हुए कहता है, लिंगवा आप थकी हुई हैं तो आप आराम करने के लिए जा सकती हैं, मैंने पहले ही कहा है अगर मुझे रेंगना होगा तो मैं रेंग कर लायन की तरफ जाऊंगा। लिंगवा की ये बात सुन के गुस्सा के चिल्ला के कहती है, जीजा जी मेरी बात सुनो पहले। और दूसरे साइड में बेचारे उस काले घोड़े को दिखाते हैं, वो बेचारा वहाँ पे मर चुका होता है। लिंगवा चीज बोल रही होती तभी तान्युन वहाँ पे रेंग कर आगे बढ़ते हुए चिल्ला के कहता है, लायन मैं आ रहा हूँ। जब तान्युन वहाँ पर रेंग कर आगे बढ़ रहा होता है तभी उसको बचपन की एक अपनी मेमोरी याद आती है। तभी वो लायन से वहाँ पे कहता है, लायन फ्यूचर में मैं सबसे ज्यादा पावरफुल मार्शल स्पिरिट को अवेक करूंगा और उसके बाद मैं आपकी रक्षा करूंगा। तानुन की ये बात सुनने के बाद में लायन वहाँ पे खुश होते हुए कहते हैं, हम्म मुझे मालूम है। और दोस्तों जिया राव के साथ में भी इसने यही वादा किया था हेयर पिन देते हुए, और वो निपट गई। फिर हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है। तानियुन लायन की गोदी में सर रख के लेटा होता है। तभी लायन उससे पूछती है, तानियुन तुमने किस तरह की मार्शल स्पिरिट को अवेक किया है? तानियुन उससे हंसते हुए कहता है, फिलहाल के लिए मुझे अपनी असली ताकत छुपानी होगी। मैं आपको ये नहीं बता सकता कि मैं मार्शल स्पिरिट की कॉपी क्यों कर सकता हूँ। तानियुन की ये बात सुनने के बाद में लायन वहाँ पे स्माइल करते हुए कहती है, अच्छा अच्छा ठीक है, मुझे आप पर विश्वास है कि सही समय आने पर आप मुझे बता देंगे। तानियुन उसकी ये बात सुनने के बाद में अपने मन में सोचता है, छिपाना क्या ताकत छिपाऊं, मैं अभी तक नहीं बदला हूँ। और वो ये कहने के साथ में जियाओ राव को याद करता है, जहाँ पर वो तानियुन को बचाते हुए वहाँ पे मर जाती है। तभी तानियुन उसके बारे में सोचता है, फिलहाल मैं अभी भी पहले जैसा ही हूँ, बेकार गंदगी का एक टुकड़ा जो किसी को भी बचा नहीं सकता है। और अब देखा जाए आखिरी में वो जैसे इस बारे में सोच ही रहा होता है, तभी एकदम से उसके सामने एक पैर आके खड़ा हो जाता है और वो उसके सामने आकर स्माइल करते हुए कहता है, यो यो क्या बात युंगेन तुम। और हमको पता चलता है दोस्तों ये कोई और नहीं होती है, अपनी मस्त लल्लन टाम छम्मक छल्लो मिस एम्प्रेस होती है। वो तानुन के सामने आकर बड़ी रंगबाजी में खड़ी हो जाती है, क्योंकि उसने वादा किया था कि मैं अपने इस मैटर को सुलझाने के बाद में तुमको ढूंढने आऊंगी। और वो उसके सामने आकर हंसते हुए कहती है, <laughs> क्या तुमको मेरी मदद चाहिए? जिसको देखने के बाद में तानियुन और लिंगवा दोनों को दोनों शॉक्ड हो जाते हैं कि एकदम से ये कहाँ से आ गई। hello guys, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा।
Oh, let me up with a bright smile on now.
इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में।
Me in the dark, the won't get lost now.
Thank you for watching my video, love you all.
To the moonlight, You are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.